तो फाइनली हमारा प्लेन जो है वो कंप्लीट हो चुका है और अभी हम फटाफट सामान जो पार्ट्स यूज करने वाले हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूं ताकि आप लोगों को आसानी हो। और मैं जो पार्ट्स यूज कर रहा हूं इसकी जगह पे आप दूसरा पार्ट्स भी यूज कर सकते हैं, वो भी मैं आप लोगों को डिटेल में बता दूंगा, तो वीडियो में बने रहे। चलिए फटाफट उन सब पार्ट्स को देख लेते हैं।
पर दोस्तों सेवन पीस थर्टीन ग्राम का मेरे पास मेटल सर्वो है, दो B L D C motor है, दो ई एस सी है, दो फाइव इंच का प्रोपेलर है, तीन रिट्रैक्स लैंडिंग गियर है, दो थ्री एस का बावन सौ चौवन सौ मिली एम्पेयर का लिपो बैटरी है जिसे थ्री थ्री सेल मिला के मैं सिक्स सेल बना लूँगा। और यहाँ पे कुछ जे आर वाई केबल है जिससे कि कनेक्शन होगा, मतलब कनेक्शन सारा आप लोगों को बता दूंगा कि कनेक्शन कैसे करना है, कौन सा किस चीज़ में जाएगा, मतलब एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, ये सब तो नॉर्मल है पर फिर भी बता दूंगा।
हमारा जितना भी सर्वो है सारे सर्वो के वायर को कट कर लेना है। चार्जर का जो डाटा केबल का वायर होता है मैंने उसे यूज़ किया है, तो उसे करके इसे लंबा कर लेना है।
यहाँ पर दोस्तों हमारे प्लेन का wing, vertical stabiliser, horizontal stabiliser, flap वगैरह जो है काफ़ी दूर में है। आप अपने प्लेन के हिसाब से सर्वो का वायर लंबा कर सकते हैं। तो मेरे मेरा जो है वो काफ़ी दूरी है इसलिए मैंने ज़्यादा लंबा किया है। हमारे मोबाइल के डाटा केबल में जो वायर निकलता है वो कोई ज़रूरी नहीं है कि रेड वायर ब्लैक ही हो, तो इसीलिए आपको अच्छे से देख के वो समझ के कनेक्शन करना है, क्योंकि अगर कनेक्शन गलती होगा तो हमारा सर्वो परफेक्ट काम नहीं करेगा, या तो फिर प्रॉब्लम होगी, या फिर सर्वो जल जाएगा, या रिसीवर में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए हमें कनेक्शन जो है वो अच्छे से देख के करना है। यहाँ पर दोस्तों अब हमें सारे सर्वो को इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने से पहले हमें सारे सर्वो को रख के मार्क कर लेना है। मार्क करने के बाद उसे कट करके हटाने के बाद सर्वो को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे मैं एलेरोन, एलिवेटर, रडर और फ्लैप में चारों जगह पे सर्वो इंस्टॉल कर लेता हूँ। अब बारी है motor को इंस्टॉल करने की। motor को माउंट करने से पहले हमें एक बात का ख्याल रखना है कि motor को बहुत ही अच्छे से, बहुत ही मजबूती से इंस्टॉल करना है, क्योंकि यहाँ पे हमारा पुशर प्लेन नहीं है। पुशर प्लेन होता है तो क्या होता है कि पीछे से हवा ठेलता है तो motor को जो है वह हल्के से भी इंस्टॉल करते हैं तो चलता है, बट यहाँ पे अच्छे मजबूती से इंस्टॉल करना है। अभी हमारा दोनों motor इंस्टॉल हो चुका है। तो अब हमें दो ई एस सी को इसमें कनेक्शन करना है। दो ई एस सी का कनेक्शन करने के लिए यहाँ पे हमें पॉजिटिव को पॉजिटिव में, नेगेटिव को नेगेटिव में, यहाँ पे दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव को मिला देना है। और दोनों ई एस सी का जो motor का कनेक्शन है वो आपको पता होगा, अगर नहीं पता है, अगर मान लीजिए motor उल्टा घूमता है तो सिर्फ एक वायर को यहाँ पे पलट देना है। और यहाँ पे मैं पावर के लिए पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ। हमारे रिसीवर में फाइव वोल्ट फाइव एम्पियर का जो आउटपुट है वो पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से करंट जाएगा। तो अभी फटाफट इन सबको हम कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ पे मैं पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड का इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि हमारा यहाँ पे टोटल इलेवन सर्वो हो चुका है। अगर मैं इलेवन सर्वो का लोड अपने रिसीवर में मतलब ई एस सी पे दूंगा तो हमारा ई एस सी जो है वो जल जाएगा। हम ई एस सी से ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार या पाँच सर्वो का ही लोड देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, हमारे ई एस सी का जो लाइफ है वो ज़्यादा रहेगा। तो इसीलिए मैं पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड स्पेशल जो है वो लोड देने के लिए होता है।
तो यहाँ पे अभी हम फटाफट अपने motor को टेस्ट कर लेते हैं कि हमारा motor उल्टा घूम रहा है या सीधा घूम रहा है। तो यहाँ पे हमारा एक motor जो है वो परफेक्ट घूम रहा है और एक motor जो है वो उल्टा घूम रहा है। तो अभी फटाफट उसे सीधा कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं अपने लैंडिंग गियर को भी टेस्ट कर लेता हूँ कि हमारा लैंडिंग गियर जो है वो परफेक्ट वर्क कर रहा है या नहीं है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं लैंडिंग गियर का भी एक सेपरेट वीडियो बना दूँ तो नीचे कमेंट करें, मैं सेपरेट वीडियो लैंडिंग गियर का भी बना दूंगा। तो यहाँ पे हमारा सारा सर्वो इंस्टॉल हो चुका है। अभी सर्वो का जो वायर है वो बहुत ही ज़्यादा हो चुका है। तो यहाँ पे हमें सारे वायर को अच्छे से सेपरेट करके एक जगह पे लाके अच्छे से सेलो टेप से साट साट के लेके आना है, ताकि जब हमारा प्लेन फ्लाई हो उस वक्त हमारा सर्वो का वायर जो है वो टूट ना जाए या तो फिर कहीं खुल के कहीं और फंस के हमारा प्लेन क्रैश ना हो जाए, मतलब एलेरोन एलिवेटर में हमारा वायर फंस के कहीं पे क्रैश ना हो जाए। तो इसलिए हमें सब अच्छे से सेपरेट करके सेलो टेप से साट कर लेना है ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे मैं कंट्रोल हॉर्न बनाने के लिए सिम कार्ड का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे आप चाहे तो बालसा वुड, प्लाई वुड या फिर किसी भी तरह का कोई सा भी वुड या फिर प्लास्टिक फाइबर वगैरह कोई भी चीज़ आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल हॉर्न को साटने के लिए हॉट ग्लू गन का यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे तो कोई सा भी ग्लू का यूज कर सकते हैं। तो अभी हम फटाफट कंट्रोल हॉर्न को साट लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारा वायरिंग का जो डायग्राम है वो मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे फाइनली सारा सर्वो वगैरह लैंडिंग गियर वगैरह इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे टोटल हमारे पास ग्यारह वायर आया है, इसमें से तीन लैंडिंग गियर का है जिसे मैंने एक कर दिया है। तीनों लैंडिंग गियर का जो है वो एक तार बन जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक बना है। उसके बाद फिर हमारा जहाँ पे दो सर्वो है, जैसे कि एलेरोन में दो सर्वो लगा हुआ है, तो एलेरोन का जो दो सर्वो है उसे हमें एक जगह पे कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक जगह पे कर लिया है ये दो वायर, और ये दो वायर का जो है इसे मैं जे आर केबल से यहाँ पे इसे इस तरह से कनेक्ट कर दूंगा। तो ये दोनों मिलके एक तार बन जाएगा। तो यहाँ पे इसी तरह से हमारा जहाँ पे दो सर्वो यूज़ होगा वो दोनों को एक जगह पे मिक्स कर मिक्स कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे जो हमारा है ये फ्लैप्स का है, तो इसे भी एक जगह एक जगह पे मिक्स कर लेना है। दो रडर का है और एक एलिवेटर का है, तो दो रडर का है तो दोनों रडर को भी हमें एक जगह पे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे हमारे पास जे आर वाई केबल है, इसे एक जगह पे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि हमारा जो है वो एलेरोन एक नंबर पे जाएगा, एलिवेटर दो नंबर पे जाएगा, थ्रटल तीन नंबर पे जाएगा, रडर और हमारा जो फ्रंट में स्टायरिंग है यहाँ पे और फ्रंट व्हील में, तो वो चार नंबर पे जाएगा। पाँच नंबर पे हमारा फ्लैप है और छः नंबर पे हमारा लैंडिंग गियर है। तो यहाँ पे टोटल छः चैनल का यूज़ हुआ है। तो इसी तरह से कर लेना है, नॉर्मली है ये, कुछ भी हार्ड नहीं है। बस नॉर्मली आपको ये याद रखना है कि हमारा जहाँ दो सर्वो यूज़ होगा वहाँ पे इस तरह से जे आर वाई केबल से हमें दोनों सर्वो का एक जगह पे कर लेना है। तो फटाफट अभी अपने सर्वो पे हम इसका कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फाइनली मैं अपने लिपो बैटरी को कर रहा हूँ कनेक्ट।
एलेरोन नंबर है एलिवेटर, नंबर है थ्रॉटल, चार नंबर में हमारा रडर और फ्रंट का स्टायरिंग, नंबर में है फ्लैप, नंबर में है लैंडिंग गियर।
फाइनली हमारा प्लेन जो है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ रेडियो लिंक जो कि ट्वेल्व चैनल का है और यहाँ पे आप सिक्स चैनल का कोई सा भी ट्रांसमीटर यूज कर सकते हैं। अगर आप फ्लैप यूज कर रहे हैं, लैंडिंग गियर यूज कर रहे हैं तो सिक्स चैनल का यूज करना होगा और अगर आप फ्लैप लैंडिंग गियर यूज नहीं कर रहे तो यहाँ पे आप फोर चैनल का भी कोई सा भी ट्रांसमीटर यूज कर सकते हैं। और दोस्तों इस प्लेन को बनाने में मुझे बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगा। आप लोगों को प्लेन देखकर लग रहा होगा कि इसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगा और हकीकत में इसमें जो है बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगा। तो अपने भाई को सपोर्ट करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले। उसका नेक्स्ट वीडियो जो है वो फुल मेकिंग के साथ आने वाला है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।
और दोस्तों अगर इसका लैंडिंग गियर का जो मेकिंग का वीडियो है वो भी अगर आप चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताएं, मैं उसका वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।